हाई वीवर्स एक बाद फिर्चे स्वागत आप सबका मारी यूट्यूब चेनल जाइका इंडिया का पर आज हम बनाने वाले हैं लजीज और स्मूथ मेंगो पूरिंग वह भी बड़े ही आश्चान तरीके से तो चलिए शुरू करते हैं मेंगो पूरिंग बनाने के लिए हमने यहां पर लिये हैं दो मित्रे आम, 200 ml दूद, एक कटोधी चीनी, एक बड़ा चम्माश कॉन फ्लोर, एक वन फूर टी स्पून जयाने की एक चुट्टी नमक और निंगू यहां पर जो आम लिये थे, उनको छोटे-चोटे पीसिस में कट करकर ब्लेंड कर लिया है, यहां पर ब्लेंड करते वक्त हमने बिल्कुल भी पानी नहीं डाला था, अब इसमें हम नमक, और चीनी को एड़ करेंगे, और एक बाद फीसे ब्लेंड कर लेंगे, हमने चीनी औ नमक डालकर मेंगो तूरी को एक बाद फीसे ब्लेंड कर लेंगे, हमने यहां पर तो डाई सो एमेल दूद लिया था, उतमें से दो सो एमेल दूद, हम इस तूरी में एड़ करेंगे, और इसको एक बाद फीसे ब्लेंड कर लेंगे, हमारे पाकी पच्चे हुए इस दूद में पॉन फ्लोर डाल कर हम इसका मिस्रन तयार कर लेंगे दूद के साथ ब्लेंड करकर हमने जो प्यूरी तयार की थी इसको पकाने के लिए हमने एक बड़तर में इसको लगातार हिलाते हुए इसमें उबाल आने तक हाई फ्लेम पर पकाते रहेंगे अब देख सकते हैं कि हमारी प्यूरी में उबाल आने लगी है अब हम इसमें कॉन फ्लोर दूद का मिस्रन एट कर देंगे और इसको लगातार हिलाते हुए पकाते रहेंगे जब तक कि यह गाड़ा ना हो जाए तकरीबान पांच मिनिट के बाद हमारी प्यूरी गाड़ी हो चुकी है अब हम गेस की फ्लेम को ओफ कर देंगे और इसमें चाय से पांच ग्रोप मिम्बू का रस एट करेंगे और इसको अच्छे से मिश कर लेंगे इसकी फ्लेम को ओफ करने के बाद हमने पूरन प्यूरी को इस मॉल में ट्रांसपर कर लिया है अब हम इसको इस तरह से टेप करेंगे ताकि इसमें बबस ना रह जाए और रूम टेंपरेचर उपर इसको ठंदा होने के लिए एक घंटे के लिए रखने के लिए हमारी पूरिंग को रूम टेंपरेचर पर रखने के लिए एक घंटा हो चुका है अब हम इसको सेट होने के लिए फ्रीज में रख देंगे हमने पुडिंग को एक घंटे रूम टेमपरेचर पर रखने के बाद तीन घंटे फ्रीज में रखा था अब यह सर्व करने के लिए बिल्कुल तयार है हम इसको केरफूली इस तरह सर्व करेंगे अब देख सकते हैं कि हमारी मैंगो पुडिंग इपने खुबसूरत तरीके सेट हुई है तो लीजिए खाने के लिए विए तो तयार है हमारी लजीज और स्मूथ मैंगो पुडिंग अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और कोमेंट बोक्स में जरूर बताएं कि आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइगन दबाना ना भूले